चलो दोस्तों, चलिए पेरियार ईवी रामास्वामी के बारे में पढ़ते हैं। तो इनका मूल नाम ईवी रामास्वामी नायकर था, इरोड वेंकट नायकर रामास्वामी। इनके अनुयायियों ने इनके प्रति आदर प्रकट करने हेतु इन्हें पेरियार की संज्ञा दी। तमिल में पेरियार शब्द का तात्पर्य सम्मानित व्यक्ति या महर्षि होता है। इनका जन्म कोयम्बटूर ज़िले के नायडू परिवार में हुआ, जिन्हें हिंदुओं में निम्न जाति का परिवार माना जाता है। इन्होंने सामाजिक भेदभाव को झेला। तत्कालीन ब्राह्मणवादी व्यवस्था, हिंदूवादी हिंदुत्व, रूढ़िवादी हिंदुत्व, वर्ण व्यवस्था, मूर्ति पूजा, हिंदू पौराणिक कथाओं का तीव्र विरोध किया। दक्षिण में हिंदी के अनिवार्य शिक्षण का विरोध किया। इन्होंने जस्टिस पार्टी का गठन किया। द्रविड़ कड़गम के संस्थापक थे। 1970 में यूनेस्को द्वारा सम्मानित किए गए। रचनाएँ कौन कौन सी हैं? तो पहला है why were women enslaved, why were women enslaved, Periyar on Buddhism और थॉट्स ऑफ पेरियार, ये महत्वपूर्ण रचनाएँ हैं उनकी। ब्राह्मणवादी व्यवस्था का खंडन, तो सार्वजनिक जीवन में भेदभाव का खंडन किया। कांग्रेस में अस्पृश्यता उन्मूलन कार्यक्रम से प्रभावित होकर, तो कांग्रेस के अस्पृश्यता उन्मूलन कार्यक्रम से प्रभावित होकर 1920 में कांग्रेस में सम्मिलित हुए। त्रावणकोर में वैकोम सत्याग्रह का नेतृत्व किया। कांग्रेस में गैर ब्राह्मणों के प्रति हो रहे भेदभाव को देखते हुए उन्होंने कांग्रेस को छोड़ दिया। वर्ण व्यवस्था धर्म का विरोध किया। सामाजिक कुप्रथा, बाल विवाह, देवदासी प्रथा, स्त्री एवं दलित के शोषण का विरोध किया। गांधी का विरोध, तो पेरियार जिन्हें एक महान व्यक्ति के रूप में जाना जाता है, उन्होंने राजनीतिक जीवन की शुरुआत गांधी के अनुयायी के रूप में की, परंतु कांग्रेस के परित्याग के बाद उन्होंने गांधी के विचारों के प्रति विरोध व्यक्त किया। उनके अनुसार गांधी वर्ण व्यवस्था के समर्थक थे। जाति का उन्मूलन, तो उनके अनुसार भारतीय समाज में जाति व्यवस्था सर्वाधिक भेदभावपूर्ण एवं अतिक्रमकता मूलक है। इसमें शुद्धता और प्रदूषण का विचार अमानवीय है। उन्होंने कहा कि जातिवाद केवल समाज में ही नहीं अपितु राजनीतिक दल और विभिन्न दबाव समूहों में भी विद्यमान है, जिसे वे समाप्त करना चाहते थे। अमूलवादी उदारवादी यानी रेडिकल रेडिकल लिबरल थे, रेडिकल लिबरल। पेरियार मानवीय विवेक और स्वतंत्रता के समर्थक थे, इसलिए जन्म आधारित जातिवादी व्यवस्था और छुआछूत के प्रबल विरोधी थे। इनके अतिरिक्त वे महिलाओं के उत्थान के भी समर्थक थे। इनके अनुसार धार्मिक समाज में धर्म और धार्मिक ग्रंथ धार्मिक ग्रंथियों के या धार्मिक ग्रंथों के आधार पर कुरीतियों का समर्थन किया जाता है, इसलिए उन्होंने नई तकनीक की खोज एवं ज्ञान के नए आधारों के निर्माण पर बल दिया। उनके अनुसार व्यक्ति को कोई विचार इसलिए नहीं स्वीकार करना चाहिए कि यह पूर्वजों द्वारा, धर्म के द्वारा अथवा धर्म ग्रंथों द्वारा बताया गया है, बल्कि विवेकीय ज्ञान इसके निर्धारण का एकमात्र आधार होना चाहिए।
निरीश्वरवादी यानी अथीस्ट थे अथीस्ट थे। तो वे ईश्वर को भी नहीं मानते थे। उनके अनुसार ईश्वर ने कभी भी किसी को अपना दर्शन नहीं दिया और ईश्वर और धर्म की उत्पत्ति का मूल कारण भय, अज्ञान और गरीबी है। उन्होंने व्यक्ति के विवेकशील चिंतन पर बल दिया। आर्य आधिपत्य का विरोध। तो उनके अनुसार आर्यों के द्वारा द्रविड़ों पर आधिपत्य स्थापित किया गया है, जो वेदों के द्वारा निर्मित किया गया है और वर्ण व्यवस्था तथा धर्म का निर्माण किया गया है और इसी वर्ण व्यवस्था से शूद्रों की उत्पत्ति हुई है। और ब्राह्मण जो आर्य प्रजाति के थे, उन्होंने स्वयं को समाज का नेतृत्वकर्ता मान लिया, जिससे समाज में ऊंच नीच का भेदभाव विकसित हो गया और सामाजिक विषमता भी पैदा हुई। उनके अनुसार छुआछूत मानवीय गरिमा की क्षति, छुआछूत मानवीय गरिमा को क्षति पहुँचाने वाला सर्वाधिक कठोर माध्यम है। क्रांति और साम्यवाद तो रिवोल्यूशन रिवोल्यूशन एंड कम्युनिज्म। तो उनके अनुसार समाज में क्रांतिकारी परिवर्तन शुरू से ही होते रहे हैं और छुआछूत को समाप्त करने के लिए ऐसे ही क्रांतिकारी परिवर्तनों की आवश्यकता है, जहाँ राजा, पुजारी, जाति, धर्म और ईश्वर के विरुद्ध क्रांति की जाएगी। उन्होंने आत्मसम्मान आंदोलन का साम्यवाद के साथ विलय कर दिया और आत्मसम्मान भी साम्यवादी विचारधारा से प्रभावित था, इसने सामाजिक भेदभाव का विरोध किया गया। तो आत्मसम्मान आंदोलन में सामाजिक भेदभाव का विरोध किया गया। समाज सुधार कार्यक्रम को बढ़ावा देने के लिए 1925 में आत्मसम्मान आंदोलन चलाया। इसका लक्ष्य तमिल प्रदेश के गैर ब्राह्मण के, गैर ब्राह्मणों के मन में अपनी द्रविड़ परंपरा का, द्रविड़ परंपरा पर गौरव का भाव जगाना था। वाल्मीकि रामायण के रावण को द्रविड़ जात के आदर्श नायक के रूप में चित्रित किया गया और राम को आर्य जात के दुष्ट व्यक्ति के रूप में प्रस्तुत किया गया। कई हिंदू देवी देवताओं कई हिंदू देवी देवताओं के चरित्र पर कीचड़ उछालने की कोशिश की गई। पेरियार रामायण की रचना की। ब्राह्मणों के धार्मिक वर्चस्व को चुनौती देने के लिए उन्होंने आत्मसम्मान विवाह विवाहोत्सव का आयोजन किया। इसमें ब्राह्मण पुरोहित को बुलाए बिना विवाह संस्कार संपन्न कराए जाते थे। दलित जातियों के मन से हीन भावना हटाने के लिए आत्मसम्मानपूर्ण जीने की शिक्षा दी गई। अस्मिता की भावना को बढ़ावा दिया गया। आत्मसम्मान आंदो, आत्मसम्मान आंदोलन के प्रचार हेतु कुड़ी अरासु एवं रिबोल्ट का प्रकाशन किया गया। दलितों की नई पहचान स्थापित करने हेतु न केवल द्रविड़ आंदोलन चलाए गए, बल्कि एक नए स्वाधीन देश द्रविड़स्तान की मांग उठाई गई। भाषा विवाद तो मद्रास प्रेसिडेंसी में जब चक्रवर्ती राजा गोपालाचारी के नेतृत्व में स्कूली स्तर पर हिंदी भाषा अनिवार्य की गई, तब पेरियार ने इस नीति का विरोध किया। इस विरोध के दो कारण थे। पहला, तमिल प्रदेश में हिंदू लागू करने का अर्थ था संस्कृत का पुनरुत्थान, और दूसरा, हिंदी के बजाय मातृभाषा पर बल दिया जाना चाहिए था। पेरियार ने मातृभाषा को पराई आर्य भाषा के आक्रमण से बचाने का आह्वान किया। यूनेस्को ने पेरियार को नए युग का पैगंबर, दक्षिण पूर्व एशिया का सुकरात, समाज सुधार आंदोलन का पिता माना। 1970 में इन्हें यूनेस्को द्वारा सम्मानित किया गया। 1938 में तमिलनाडु तमिलों के लिए का नारा दिया। जस्टिस पार्टी और द्रविड़ कड़गम।
तो 1916 में गठित जस्टिस पार्टी का उद्देश्य ब्राह्मण समुदाय की आर्थिक स्थिति, आर्थिक शक्ति एवं राज्य का विरोध और गैर ब्राह्मणों का सामाजिक उत्थान था। उन्नीस सौ सैंतीस में जस्टिस पार्टी का नेतृत्व पेरियार ने संभाला। उन्नीस में पेरियार ने जस्टिस पार्टी का नाम बदलकर द्रविड़ कड़गम कर दिया। इसका प्रभाव मुख्यतः विद्यार्थी एवं शहरी लोगों पर था। उन्नीस सौ उनतालीस में पेरियार और अन्नादुरई के मध्य मतभेद के कारण द्रविड़ कड़गम का विभाजन हो गया। तो पेरियार ई वी रामास्वामी नायकर ये अठारह से उन्नीस सौ तिहत्तर तक रहे। ये इरोड में पैदा हुए थे, तमिलनाडु का एक, तमिलनाडु स्टेट का ये एक टाउन था, यहाँ इनका जन्म हुआ था। उन्नीस सौ चार में रामास्वामी नायकर एक तीर्थ यात्रा पर गए थे, तीर्थ यात्रा पर गए थे कहाँ? काशी। और उन्होंने देखा कि किस प्रकार ब्राह्मणों द्वारा ब्राह्मणों द्वारा जो दलित समुदाय के व्यक्ति हैं या जो नीचे तबके के लोग हैं, उन पर कैसे अत्याचार किए जाते हैं, उसको उन्होंने देखा। और इस प्रकार उन्होंने अपने मतलब इस घटना ने उनके मन में एक गहरा घाव पैदा कर दिया। इसका परिणाम यह हुआ कि वो अथिस्ट बन गए और इस एक्सप्लॉयटेशन को वो ब्राह्मणिक एक्सप्लॉयटेशन का नाम देते हैं। उनका मानना था कि जो दलित समुदाय के व्यक्ति हैं, उनको या तो इस्लाम में कन्वर्ट हो जाएँ या क्रिश्चियनिटी में, तभी उन्हें जो ब्राह्मणवाद का ऑपरेशन है, जो इंस्टीट्यूशनलाइज्ड और संस्थागत और रिलीजियस कास्टिज्म ब्राह्मण ब्राह्मण ब्राह्मणिज्म में फैला है, उसको हटाया जा सकता है जब दलित समुदाय के व्यक्ति या तो इस्लाम में कन्वर्ट हो जाए या क्रिश्चियनिटी में। उन्होंने गांधी जी को भी क्रिटिसाइज किया। क्यों? क्योंकि उनका मानना था कि गांधी जी बहुत तत्परता के साथ जो ब्राह्मण, ब्राह्मणिकल स्ट्रक्चर है और प्रिविलेज है जो ब्राह्मणों को मिलते हैं, उस पर धावा नहीं बोल रहे हैं, उस पर क्रैकडाउन नहीं कर रहे हैं। उन्नीस सौ उन्नीस में वो कांग्रेस को ज्वाइन करते हैं। 1924 में उन्होंने बाइकोम सत्याग्रह को लीड किया। इसमें केरल के जो मंदिर थे उसमें दलितों की एंट्री को लेकर ये काइंड ऑफ आंदोलन चलाया गया था। जो पहला सेल्फ रिस्पेक्ट मूवमेंट था ये चेंगलपट्टू में चलाया गया था। 1925 में उन्होंने ऑफिशियली सेल्फ रिस्पेक्ट मूवमेंट चलाया। ये एक डायनेमिक सोशल मूवमेंट था, इसका उद्देश्य था जो हिंदू सोशल ऑर्डर है उसको डिस्ट्रॉय करना। उन्नीस सौ अड़तीस में उन्होंने जस्टिस पार्टी की स्थापना की। उन्नीस सौ चौवालीस में जो पार्टी थी वो द्रविड़ कज़गम से जानी जाने लगी, जिसे कि पेरियार के द्वारा बनाया गया था। उन्नीस सौ उनचास में पेरियार के सहयोगी सी एन अन्नादुरई ने एक सेपरेट एसोसिएशन को डेवलप किया, जिसका नाम था द्रविड़ मुन्नेत्र कज़गम, द्रविड़ मुन्नेत्र कज़गम या डीएमके। इसको इसने बनाया था सी एन अन्नादुरई, डीएमके के founder C M Annadurai. Main work कौन कौन से हैं? कुदी अरसू, ये तमिल वीकली था 1925 में, और रिवोल्ट ये इंग्लिश जर्नल था 1928 में आता है।